पैर की मोच और छोटी सोच आगे बढ़ने नहीं देती तूटी कलम और औरों से जलन खुद का भागय लिखने नहीं देती काम का आलस और पैसों का लालच हमें महान बनने नहीं देता अपना मजभ उचा और गैरों का ओचा ये सोच हमें इनसान बनने नहीं देती सोच की बात है सोच करके एक बार जरूर देखिएगा अक्सर जिंदगी में परिशानिया इनहीं के कारण होती है नमश्कार, मैं हूँ मुहत कमल श्रिमाली और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और आज का राशी फल यानि की आठ जून के इस विशेश एपिसोड में आप सबी को बधाई एवं शुपकामनाय देना चाहूँगा जिनका आज जनम दिवस है, मैरिज अन्वसरी है या कोई विशेश यादगार दिन है शुरुआत करूँगा सबसे पहले पंचांग से, तारिक आठ जून 2023 से और दिन गुरुबार का है आज के विशेश उपाई में आपके साथ में मैं चर्चा करने वाला हूँ, उन तीन ग्रहों की जो साथ में अगर हैं तो आपको परेशानी ही परेशानी देते हैं चैन से दन गुजारनी नहीं देंगे तो रात को सोने पर सुकुन नहीं मिलता है पर वहीं पर ये भी बात करेंगे कि कौन सी ऐसे ग्रहों की यूती है जिनके साथ में होने से सफलता मिलती है अपनी जन कुंडली कल जैसे आप लेके बैठे थे आज भी लेकर के बैठियेगा हर उस ग्रहग पर हम बात करेंगे हर उस कॉंबिनेशन पर बात करेंगे जो हमारी जिन्दगी में भुचाल लाता है या तु फिर बहार लाता है चलिए अब बात करते हैं पंचांकी समवत दोहजारसी का आशाड कृष्णपक्ष चल रहा है पंचमी तिती है शाम के साथ बजे तक जिसके बाद में शश्टी तिती आरंब होगी श्रवन नक्षत्र शाम के साथ बजे तक है जिसके बाद में धनिश्टा नक्षत्र आरंब होगा तो वहीं चंद्रमा आज के दिन भी मकर राशी में रहेंगे अब हम बात कर रहे हैं आठ तारिक की और चंद्रमा नो तारिक को सुबे छे बज़ कर दो मिनिट पर कुम्भ राशी में प्रवेश करेंगे तो वहां तक मकर राशी का ही आपको फल प्राप्त होगा तो उसी पर आज के दिन चर्चा की जाएगी अब राहुकाल की अगर बात करें तो दोपहर के डेड़ बज़े से लेके तीन बज़े तक का जो समय है ये राहुकाल है और इसमें कोई भी शुब काम नहीं किया जाएगा पर जब शुब चौगडिया महरत की बात हो तो आज के दिन आपको सिर्फ एक महरत मिलने वाला है और वो है सुभे के 5.49 एम से 7.19 एम तक ये ही समय आपको मिलेगा अगर यात्रा शुरू करनी है बिजनिस के लिए बाहर निकलना है तो इस समय का आप यूप्योग जरूर कीजेगा और इसमें चारचांद लगाने के लिए पच्च्चम दिशा में यात्रा करें तो शांदर सफलता भी प्राप्त होगी क्योंकि ये आज के दिन आपके लिए शुब दिशा बन रही है फिर बात आती है दिशाशूल दोश की तो वो आज के दिन दक्षिन दिशा आगने कहते हैं इंग्लिश में साउथ इस अगर इस दिशा में आप ट्राविल करने वाले हैं तो आज के दिन थोड़ा संभल करके जादा रहना पड़ेगा कही ना कहीं सुक्सुवधाओं में कमी विग्न या तो फिर आज जोखिम जादा रहेगा तो दिशाशूल दोश का परिह वरिष्ट योग चंद्रमंगल योग और लक्षमी योग का आपको साथ मिल रहा है आप अगर अभी तक ये सोच रहे हैं कि कुंडली मेरे पास में तो है ही नहीं कुंडली पर हम डिसकुशन काफी समय से कर रहे हैं तो सिर्फ और सिफ ये सोच करके चलना कि हाँ सुन लेता जैसे कि कहा जाता है कि डॉक्टर से मिल के आ गए हैं उन्होंने दवाईयां लिख दी है दवाईयां लिखने से काम होता तो उसके बाद में दवाईयां बिखती नहीं दवाईयां लेने से काम होता है तो उसी तरीके से जब कुंडली पर विशलेशन की बात होती है तो इसमारत में दूसरा जोत्षी नहीं दे रहा होुगा। जिसमें वेदिक जोत्ष केसह को निसार कुंड़ी। लाल कटाब केसह काथ कंड़ी। निumesरिलोजी का निसार आपकी कुंड़ी। और सबी ग्रहयोग और आगे आने वाले दस सालों का प्रेडिक्शन और उसी के साथ में संपूर्ण राजयोगों की जानकारी जो आपकी कुंडली में है तो वहीं राजयोगों के साथ में दुरयोगों की भी जानकारी की ये कब होंगे और उसका असर क्या पढ़ने वाला है ये सबी चीज़ें आपको प्राप्त हो सकती हैं सिर्फ इस नंबर पे संपर्क करके पर जैसे की कहा जाता है कि इंजिनेरिंग की किताब लेने से इंजिनेर नहीं बनते डॉक्टर के साथ में बैठने से डॉक्टर नहीं बनते तो वैसे ही जनम पत्री अकेली होने से जोतिशी नहीं बन सकते अगर समस्याएं हैं तो कुछ हद तक उसको समझने में आसानी होगी पर सही में मार्क दर्शन तो एक सही जियोतिशी ही प्रदान कर सकता है और आपके पास में इस बार इस महीने अफसर है आप इन दोर में मिलना चाहते हैं चंदिगड में मिलना चाहते हैं दिली में मिलना चाहते हैं मुंबई में मिलना चाहते हैं तो आप आकर के हमसे मिल सकते हैं हमारे offices में हमारे जहां पर हम ठहरने वाले हैं वहां पर आकर की अपनी सम्पूर्ण समस्याओं का समाधान प्राप्थ करना आपके लिए आसान है पर मानते हैं कि हर किसी अ रिए आना मुम्किन नहीं दूर दूर शहरों में रहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी जिन्दगी समस्याओं के साथ में ही गुजारें। एक जीवन मिलता है मनुश्य का और उसमें भी अगर सभी तरीके से हर चीज का फाइदा ना मिले, हर चीज करने का मौका ना मिले, हर चीज को एहसास करने का मौका ना मिले। तो क्या सही मैं इश्वर ने ये जीवन इसके लिए दिया है कि अभाव में जीए मैं ऐसा नहीं मानता, मैं इसको सच भी नहीं मानता बात ये जरूर है कि समस्याँ उपर वाले ने दिये और समस्याँ उसको देते हैं जो समाधान खोजने के लायक हो जो समस्या से बाहर निकलने के लायक हो उसे ही समस्या देते हैं पर अक्सर होता है कि समस्याओं के बीच में जब इनसान फसा होता है तो बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलता तो ऐसे में अगर आप कहीं दूर रहते हैं और नहीं मिल सकते तो इन नमबर्स पे संपर्क करके टेलिफॉनिक कंसल्टेंसी के लिए भी पूछ सकते हैं हम फोन पे भी चर्चा कर सकते हैं आप चाहते हैं कि वीडियो कॉल के माध्यम से चर्चा की जाए तो वो भी की जा सकती है बात इतनी सी है कि आप ये चाहाना चाहिए कहा जाता है कि इनसान जब चाहता है किसी चीज़ को तब ही वो मुम्किन होती है तब ही वो अपना रूप लेना शुरू करती है तो आपके पास में अफसर है इस चीज़ को अपनी सोच को हकीकत में बदलने का बाकी मैं आप पर छोड़ता हूँ कि आप असल में क्या चाहते हैं चलिए अब बिना देरी कि ये चालू करते हैं आज का राशी फल और हम शुरू करूंगा मेश राशी से मेश राशी के लिए राशी भाव से टेंथ हाउस में चंदरमा है संपत तारा का साथ अश्टक वर्ग में 29 डाट्स 100% सिचुएशन पॉजिटिव है ओवरॉल आज का दिन शांदार कमाई के साथ में केरियर में फास्ट ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी फास्ट ट्रैक पे आप रहने वाले हैं तो वहीं पर अपनी इच्छा अनुसार काम को चूस करना उसमें सफल होना फिर आगे शिफ्ट करना या आज के दिन आपके पास में चॉइस है यहाँ पर दामपती जीवन में तो काफी जादा सुख और कहीं न कहीं पर अपने मन मताबक चीज़ों को करने की आपको आज़ादी मिलने वाली है तो वहाँ पर नेम ओफेम की प्राप्ती का है सेल्फ कॉन्फिदेंस का है बड़े बड़े लोगों के सामने अपना इंप्रेशन छोड़ना यह सबी अफसर आज के दिन आपको मिलने वाले है यहाँ पर अगर प्रमोशन को लेके इंसेंटिव को लेके बोनस को लेकर के बात करना चाते थे घबरा रहे थे कि कैसे आगे बढ़ू तो आज के दिन confidence के साथ में अपने seniors के साथ में बैट इस टॉपिक पर बात कर सकते हैं, आपके लिए पॉजिटिव जरूर रहेगा शुबरंग रहेगा आपके लिए लाइट ब्लू कलर, शुबरंग रहेगा नमबर सेवन अब बात करते हैं व्रशब राशी की, आपके लिए नाइन थाउस में चंद्रमा है, मित्रतारा का साथ, अश्टग वर्ग में 28 डॉट्स हैं, ओवरॉल सिच्वेशन आपके लिए यहाँ पर 67% सपोर्ट किया है, पर confusion, expenses, unexpected expenses, कहीं ना कहीं, जिसको हम chest region कहते हैं, यहाँ पर दर्द होना, sharp pain होना, यह परिशानी खड़ी कर सकता है, serious pain नहीं हम, heart attack की बात नहीं कर रहे हैं, बट एक, हम कह सकते हैं, gastric problems के कारण जो pain आपको महसूस होता है, वो इस समय में देखने को मिल सकता है, गई ना कहीं चोड़ी चोड़ी बातों को ले करके, राई का पहाड बनाना जिसे हम कहते हैं, वो भी situation develop आपके against हो सकती है, पर जब बात आती है support की, तो logical reasoning के साथ में आज के दिन कमाई बहुत अच्छी करेंगे, जो भी job करते हैं और job में analytical skills जादा चाहिए, calculation based job है, उनके लिए आज के बात करते हैं में थुनराशी की, तो एट थाउस में चंद्रमा है, पर सादक तारा का साथ और अश्टक वर्ग में 24 dots आपको 67% support देते हैं, जिसके कारण हम बाल बाल बचने वाली बात कह सकते हैं कि कहीं कोई अटकाने की कोशिश कर रहा था, साजिश में किसी के फसने वाल ज़रा सकता है, ध्यान ना दें तो लोग लूटने की कोशिश भी कर सकते हैं, अपने स्वेम के जो स्टाफ होते हैं, जिसे हम टीम मानते हैं अपना परिवार मानते हैं, वहीं कहीं ना कहीं फूट लग रही है, जिसके कारण इनसान आपका फाइदा उठा कि आपको पैसों के माइने में और रिश्टों के माइने में आज के दिन हानी पहुचा सकता है, यहां पर हेल्थ वाइज थोड़ा साफधान जादा रहिएगा, खास दोर पे बाहर जादा खाते हैं, यह कहूं कि उट पटांग जादा खाते हैं, फास्ट फूड जादा खाते हैं, तो आज क करक राशी की करक राशी के लिए राशी भाव से सेवंथ हाउस में चंद्रमा है जर्मतारा का साथ अश्ठक वर्ग में 24 डॉट से सिच्वेशन आपके लिए 67% पॉजिटिव है अच्छा खाने पीने को मिलेगा दामपते जीवन में अच्छी तरीकी से स्मूथ ली सेल होने वाले है पर अगर कल से आप कंपेर करने वाले हैं यानि कि साथ तरीक से अगर आप कंपेर करें तो आपको आज के दिन इतना जादा हैपी फीलिंग नहीं होने वाली बट फिर भी कहूंगा कि positive time period में ही आप चल रहे हैं तो चाहे आप अपने relations की बात करें अपने दामपते जीवन की बात करें अपने corporate relations की बात करें अपने व्यापार की बात करें तो यहाँ पर satisfactory results आपको फिर भी देखने को मिलेंगे आगे बढ़ना चाता है political career में आगे बढ़ना चाता है influencer है कोई नई चीज की शुरुवात करना चाता है या फिर उनकी agency है जिसको talent agency कहा जाता है वो आज के दिन किसी चीज की शुरुवात करना चाते हैं तो बहुत अच्छा है नए creators को enroll करने के लिए दिन बहुत जादा ब percent positive है चाए हम competition को परास्त करने की बात कहें aggressively move करने की बात कहें अपने गुसे से सामने वाले को चुप करा देने की बात कहें व्यापार में शांदार सफलता खास तोर पे IT या फ्रिये कहें electronics का का काम करने वाले लोगों के लिए दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाने के लिए आगे बढ़ेंगे लोगों से समान भी प्राप्त होगा तो वहीं जिन लोगों को डराक करके रखना चाते हैं भैबीत रखना चाते हैं तो वो भी आज के दिन बड़ी आसानी से आपके लिए हो जाएगा overall दिन बहुत ज़्यादा बहतर है और इस समय को सही तरीके सब प्ल अंक रहेगा नमबर टू अब बात करते हैं कन्या राशी की आपके लिए 5000 में चंद्रमा है सादक तारा का साथ अश्टेक वर्ग में 29 डॉट्स हैं सिचुएशन आपके लिए 67% सपोर्ट की है पर अब यहाँ पर आज के दिन परिशानी देखने को मिलेगी कही न कहीं न कह किसी चीज को लेके डिफॉल्ट कर दिये हैं तो उसका टेंशन बहुत बनने वाला है यहाँ पर बिना बात के खर्चे फिर भी आपके कंट्रोल नहीं होने वाले आप कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो घर वाले आगे बढ़के उसको खर्च कर देंगे इनवाल्व ना होके इनडारिकली इनवाल्व अगर रहें आप गाइड करें किसी को तो ज्यादा बहतर है उसमें अपना प्रॉफिट शेर रख लीजेगा तो आपको मुनाफ़ा फिर भी हो सकता है शुबरंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर शुबरंग रहेगा नंबर भी सभाववाली कही जा सकती है करूं या नहीं करूं डाटूं या नहीं डाटूं प्रेम करूं या नहीं करूं हर चीज को लेके कन्फ्यूजन बढ़ी है क्योंकि एक तो सप्राइस के तौर पे चीज़ें आपके सामने आ रही है जिन चीज़ों का आपको पता नहीं है च बिनाबाद के खर्चे, डॉक्टरों के आगे पीछे घूमना, दवाईयां लेकर के आना और अंत में देखना, कि घर पे जैसे ही पहुचे, जिस इनसान को हम बोल रहे थे बिमार है, वो बड़े आराम से घूम फिर रहा है, खूद रहा है, और फिर लगेगा कि इतनी खर्च देने से बचिएगा, खास तोर पे दोस्त हो गए, रिलेटिव हो गए, कोई बिजनस पार्टनर आगया, स्टाफ आगया, एडवांस मांगने के लिए, पैसे मांगेंगे, कम से कम दो दिन के लिए, उनको इंतजार करने का कहिए कि अरेंज करने में दो दिन लगेंगे, फि ऐसे लाने वाला मान सकता हूं इसे संपत्तारा का साथ और अश्ठक वर्ग में 32 डॉट्स ओवरॉल सिच्वेशन 100% पॉस्टिव है तो मेजर कैश फ्लो आज के दिन देखने को जरूर मिलने वाला है। जरूर बढ़ेंगे कोई ना कोई आपके डिसिशन आज के दिन आपकी यह जो सपने है इसको पूरा करने में जरूर सहायक सिद होंगे। इमोशनल भी बढ़े होंगे तो वहीं पर घर पालों का सपोर्ट और प्रेम आज के दिन पूरा मिलेगा। जो जॉब करने वाले लोग हैं क्योंकि हर कोई तो आज के दिन घर नहीं खरीच सकता तो जो आफिस जाएगा या फिर अपने बिजनस के लिए जाएगा उनके जरूर कहूंगा। आज के दिन लोगों को इंप्रेस करके नया बिजनस अटेंड करेंगे यह आपके लिए बोला जाएगा। अब बात करते हैं धनुराशी की आपके लिए राशी भाव से सेकेंड हाउस में चंद्रमा है। आपर हर चीज पॉजिटिव होते हुए भी ऐसा ऐसास होगा कि सामने वाला आज के दिन सिर्फ आप्लिगेशन के कारण आपसे मीटिंग कर रहा है। ना सुनना चाता है ना जिस परपस से आप जा रहे हैं उस परपस को फुल्फिल करना चाता है। सिर्फ और सिर्फ आपको अपने सामने बैठाने के लिए वो एहसान कर रहा है। यह कहीं ना कहीं पे आज के दिन आपको लग सकता है और काफी हद तक यह सही भी है। यहां पर कोशिश कीजेगा कि अपनी टीम मेंबर्स के साथ में टीम स्पिरिट के साथ में काम करें जिसको हम कहते हैं कि मैं अपनी टीम से काफी जादा अचा हूँ इस भावना के साथ में आगे बढ़ेंगे तो अपनी टीम से भी हाथ खो बैठेंगे और कहीं ना कहीं पे नौकरी से निकालने तक की नौमत आ सकती है तो इसके लिए बहुत संभल करके आज के दिन लोगों को ट्रीट करें शुबरंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर शुबरंग रहेगा नमबर नाइम अब बात करते हैं मकर राशी की तो राशी भाव में ही चंद्रमा है अश्ठक वर्ग में भी 23 डॉट्स है पर फ्रत्यारी तारा का साथ है ये कही न कहीं पर प्राउब्लम जरूर क्रियेट करेगा ये फर्स्ट हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद कहूंगा 70% ही आज के दिन आपके लिए पॉस्टिव है हाँ ये जरूर है कि अनेक्सपेक्टडली चीजों का बहुत अच्छा हो जाना अचानक से पैसे मिल जाना कहीना कहीं से काम अपने आप बन जाना लोगों की सहायता अच्छे से मिल जाए ये जरूर होगा तो वहीं पे confidence भी आज के दिन बड़ा बना रहेगा पर ये confidence over confidence में convert हो सकता है परेशानी वहाँ पे आएगी कि हर चीज मैं ही करता हूँ मैं ही हूँ जो सबसे बहतर हूँ ये feeling आज के दिन आपके बने हुए कामों को खराब कर सकती है इस एक चीज को control करने की जरूरत है जिसको हम कहते है इगो आ जाता है हम अपने आपको superior मानना शुरू कर देते हैं इस से आपको बचना है health wise भी काफी जादा आपके लिए better time period शुरू हो रहा है और ये आगे आने वाले एक दिन तक और आपको better लगेगा उसके बाद में muscular pain फिर भी शुरू हो सकते है पैरों का दर्द खास तोर पे पिंडलियों का दर्द ये आपको परेशान कर सकता है अब यहाँ पर आज के दिन कोशिश है इस चीज की कीजेगा कि लोगों को अच्छे से treat करें तो अच्छी income होगी खराब तरीके से treat करोगे तो वही बात है जो support मिल रहा है वो चंजाएगा कही न कहीं पे हर चीज positive होते हुए भी हाथ में कुछ नहीं आएगा ऐसे में ये लोकलर का इस्तमाल कीजिए का अपने आपको काम रखिएगा और शुब अंक आपके लिए रहेगा नमबर थ्री अब बात करते हैं कुंब राशी की कुंब राशी के लिए 12,000 का चंद्रमा है प्रत्यारी तारा का ही साथ है और अश्टक वर्ग में 32 डॉट्स है ओवरॉल सिच्वेशन यहाँ पर आपके लिए 32 परसंट सपोर्ट की है बिनाबाद के खर्चे भी होंगे तो महीं हेल्थ में आज के दिन मेजर प्रॉब्लम सा सामने आ सकती है दातों का दर्द, जबड़े का दर्द, सांस लेने में परेशानी आँखें धुंदला जाती है यह सबी परेशानिया देखने को मिल सकती है और खास तोर पर इस समय में चोटल होना, खून बहना यह समझ से उत्पन हो जाएगी आज के दिन तो थोड़ा जादा संभल करके रहे कहीं न कहीं ये भी आपको राय दूँगा कि गाड़ी आज के दिन स्वैम ना चला है मैं तो कहता हूँ कि रोड़ पे ही न उतरे है, वर्क फ्रम होम एबिलेबल है तो वही कीजे सबसे बेटर और सिक्यॉर वे आपके लिए रहने बाला है आज के दिन अपने घर में ही उपस्तित जो मेंबर्स हैं उनके साथ में गलत फहम या जादा बनने वाली है हर चोटी चोटी चीज को ले करके उंगली उठा देनी की आदत परिशानी में डाल सकती है यात्रा एक खास तोर पे इस समय में करने से मना ही कर रहा हूँ तो वहीं अपने आप पर और अपने बिहेवियर पर कंट्रोल करने का भी आज के दिन आपको राय दे रहा हूँ आज डाक ब्लू कलर का इस्तिमाल करें तो काफी जादा बहतर रहेगा तो वहीं शुब अंक आपके लिए रहेगा नंबर साथ अब बात करते हैं मीन राशी की अगर आप किसी कोट केस में फसे है आज अगर आपको वहाँ पर प्रेजेंट होना है बुलावा आ चुका है तो मान करके चलिए कि आपके हित में है जीवन के सुख भी प्राप्त होंगे तो महीं पे यंगस्तर्स जो हैं दोस्ती बनाना चाते हैं आपसिट सिक्स के साथ में आगे बढ़ना चाते हैं कहीं न कहीं पे इस दोस्ती को एक नाम देना चाते हैं तो वो भी आज के दिन मुमकिन जरूर होगा सेहत का तो फाइदा मिल ही रहा है तो व्रद लोग जो है घर में उनकी उपस्तिती ही अपने आप में काफी पॉजिटिव आज के दिन देखने को मिलेगी उनसे राय प्राप्त करना उनको आपसे बात करना बहुत ही ज़ादा हैपी एंवान्मेंट में घर में जरूर बनाएगा यहाँ पर जो एस्ट्रालिजी सीखने वाले बच्चे हैं टैरोकार रीडिंग सीख रहे हैं प्रानिक हीलिंग सीख रहे हैं वास्तू शास्त्र निमरलाजी जो आप ये सीख रहे हैं आज के दिन कहूंगा अपने गुरू के साथ में अच्छी चर्चाओं के होते वे आज के दिन रेविलेशन का दिन रहने वाला है अप्रेसियेशन प्राप्त होने वाला है कही ना कहीं पर कॉन्फिडेंस भी इसी कारण आएगा कि जिसे हम अपने आपसे उपर मानते हैं आ अब बात करते हैं आज के विशेश उपाय की कौन से वो तीन ग्रह साथ में अगर बैठें तो जिन्दगी में भुचाल लाते हैं जैसे कि कल आपको बताया था किसी भी ग्रह की युति का कुंडली से ही पता चलता है कि स्थिती क्या है मित्र ग्रह के साथ में बैठके अच् पर निर्बर करेगा तो वहीं किस भाव में बैठे हैं उस पर भी निर्बर करेगा पर आज के लिए जो हम विचार कर रहे हैं जो हम बातें कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसी की है कि तीन ग्रहे जब साथ में बैठते हैं तो कौन से ग्रहों के जो साथ में बैठने पर कौन से ऐसे तीन ग्रहें जो आपकी जिंदगी में एश और आराम और कहीं न कहीं सफलता जरूर लाते हैं। तो चलिए उनी ग्रहों के बारे में अब हम बात करना शुरू करते हैं। तो अब आज हम बात कर रहे हैं मंगल की, बुद्ध की और गुरू की। अगर ये तीन ग्रहे साथ में बैठते हैं तो अपने कुल का राजा बनाते हैं, अपने परिवार का राजा, यानि कह सकते हैं कि जो वन्श आपका चल रहा है, आपका परिवार है, फैला हुआ, उसमें सबसे एहम भूमिका, वो आपने भाएंगे। विदवान भी बनते हैं, शायर और कवी भी बनते हैं, गाने के शौकीन भी बनते हैं, तो ऐसे इनसान की पतनी, सुन्दर, इट्राक्टिव और वहीं पर पावरफुल पस्टनालिटी होती है। फिर बात आती है, मंगल, बुद्ध और शुक्रकी, जब इन तीन ग्रहों की युती बने, तो चंचल सोभाव बन जाता है। इनसान धनवान जरूर बनेगा, हमेशा खुश रहने वाला बनेगा, जिसको हम कहते हैं, हापी गो लकी, जॉली इनसान है, बड़ा खुश आदमी है, इसके चहरे पे हमेशा मुस्कराहट रहती है, वही इनसान ये होगा, बस ये खुश रहने वाला है, क्रोध से होता नही तो सामने वाला गुसा दिला है तो भूल जाता है फिर बात आती है तीनों बली माने जाने वाले मंगल, बुध, राहू अगर ये साथ में है तो समाजिक तौर पर बुरा इंसान बनता है कंजूस होता है, लाल्ची स्वभाव का होता है इर्शिया भाव बहुत होता है और ऐसा इनसान रोगी होगा फकीर, जिसे हम कहते हैं लकीर का फकीर बनता है कि भाग्यवसाद बस बैटा हुआ है, काम कुछ नहीं करेगा बस ये सोचेगा कि ये हो जाए, तो मैं पैसे आ जाएंगे बस इसी के अंदर परिशान हुआवा, कुछ नहीं कमा पाता तो ऐसा आप बदल भी सकते हैं उपाए हर चीज का होता है पर बात इतनी सी है कि खुद को पहले ये जानना जरूरी है फिर बात आती है मंगल, बुद्ध और केतु की अगर ये उपस्तिती है कि ये तीन ग्रह साथ में यूती बना रहे हैं तब इनसान के साथ बहुत अशुब होगा रोगी होगा, कंजूस होगा, दरिद्र होगा गंदा रहने वाला होगा, और्गनाइज नहीं रहता है, साफ सफाई में नहीं रहता है बिनाबाद के काम, बिनाबाद के लोग, जिसे हम कहते हैं कि इस काम को करने से कोई फाइदा नहीं मिलना है इस काम को करने से पैसे नहीं आने, सिर्फ समय वियर्थ होना है, गलत लोगों का साथ मिलना है, वो इस इनसान के साथ में होता है फिर बात आती है गुरू की, सूर्य की और बुद्ध की अगर इनकी युती बने तो पिता के लिए अशुब बन जाता है विद्या विभाग में नौकरी जरूर करेगा, हायर पोस्ट भी प्राप्त करेगा पर पिता के साथ में मदभेद पिता को नुकसान पहुचाने वाला बनेगा फिर आती है बात गुरू, चंद्र और शुक्र की ये अगर साथ में हैं तो दो विवा संभव करते हैं ये इस तरफ इशारा करते हैं कि जिस भी इनसान की कुंडली में अगर ये यूती बने तो दो विवा होंगे रोग लगे रहेंगे, प्रेम प्रसंग में बदनामी मिलेगी, एक्स्ट्रा मारिटल अफेर्स की तरफ खिचा चला जाएगा तो कभी धनी तो कभी गरीब बना रहेगा, कि एक पैसा आता है, खर्ज कर देता है, कोई न कोई गलती हो जाती है, वापस चले जाता है आर्थिक स्थिती जो है इस इनसान की वो चर्मराई रहती है, और आज के दिन एक उधारन देता हूँ ये पर्टिकलरली एक इनसान की कुंडली में देखा है, उस इनसान का नाम आप सिंगर के नाम से जानते हैं, योयो हनी सिंग के नाम से काफी जादा, यहाँ पर कहेंगे फेमस है, बहुत ही जादा इज़त कमाई है इस नाम के साथ में, पर उनकी कुंडली में यही युती बनती है फिर बात आती है चंद्र मंगल की युति अगर ये साथ में हो और साथ में गुरू सरी गुरू चंद्र और मंगल अगर ये साथ में युति बनाते हैं तो उत्तम जीवन तो इनसान जरूर पाएगा धनकी कमी कभी नहीं रहेगी कभी भी ये नहीं कहेगा कि पैसे नह दोनों ही स्थितियां यहां पर आपको दिखने को मिलेगी तो इनसान कभी भी कमी तो फैस करता ही नहीं है अच्छी पोजिशन भी प्राप्त करता है नेम ओफेम भी प्राप्त करता है और अधिकारी बड़ा बनता है खास तोर पे गवर्न्मेंट डिपार्टमेंट्स में इज़त, पावर, रुद्बा तीनों चीज़ें प्राप्त करता है और ग्रहस्त जीवन भी कहें तो काफी ज़्यादा सुक पूर्वक इनका बीटता है फिर बात आती है गुरू की, चंद्र की और बुद्द की अगर इनकी यूती हो तो धनी, अध्यापक, दलाल बन सकता है ये तीन अलग फील्ड्स है अब पिता के लिए अशुब बनेंगे तो माता इनके कारण बिमार जादा रहेगी ये कहें कि यूती के कारण जो मातर भाव है या जिस भाव से माता की सेहत का ध्यान दिया जाता है उनको विचार किया जाता है, वो वहाँ पर गड़ बड़ा जाता है फिर बात आती है गुरू शुक्रो और मंगल के यूती की अगर ये यूती आपकी कुंडली में बनती है तो ये सीधी तोर पे ये दर्शाता है कि परेशानी हमेशा बनी रहेगी हमेशा पीछा करती रहेगी और खास तोर पे संतान के साथ में परेशानी ये आपको जंजोड के रख सकती है तो वहीं पर प्रेम संबंद की बात कहें ग्रहस्त जीवन की बात कहें तो यहां पर दुख हमेशा पीछे पड़ा रहता है फिर बात आती है गुरु शुक्र और बुद्ध की अगर ये उपसिति आपकी कुंगली में बनती है तो कुटुम यद फिर ग्रहस्त सुक बुरा मिलता है कही न कहीं मदभेद होते हैं अपने परिवार से अलगाव के स्थिति होती है अलग कर दिये जाते हैं ये स्थितियां उत्पन होती है तो पिता के लिए अशुब बन जाते है वियापारी वर्ग से निराशा जादा प्राप्त होती है फिर बात आती है शुक्र शनी और गु decision making के लिए दोनों ही अपने आपको सबसे main head मान लेते हैं तो ये problems create करने के लिए जिम्मा इन तीन ग्रहों को मिलता है फिर बात आती है गुरू, मंगल और बुद्ध की ये युती संतान कमजोर करती है यानि कि संतान जो आपकी होगी वो कमजोर पैदा होगी bank agent और धनवान वकील इस युती के कारण अब बन सकते हैं तो यही युती संबंद जो है क्या positive हो सकता है क्या negative हो सकता है, किस field में फाइदा होता है तो कहां पर निराशा हाथ लगती है ये सबी चीज़ें जोतेश के मादियम से आराम से पता की जा सकती है आप कह सकते हैं कि ये science ही है ये science का ही एक branch और बार बार proof किया गया है पर फिर भी आज के जमाने में लोग इसे गलत मानते है गलत इसके कारण मानते हैं क्योंकि जोतिश ही नहीं बलकि पाखंड जोतिश जो है, वो बड़े बड़े रहे हैं प्रमोशन करते हैं, अपने आपको बहुत बड़ा बनाते हैं बड़ी बड़ी बातें करते हैं, चेकनी चुपड़ी बातें करके आपको फसा लेते हैं जब ऐसे होता है, आप एक बार तो इंप्रेस हो गए, पर जब आपको result नहीं मिलता तब उस इनसान को दोशी नहीं मानते हैं, आप इस फील्ड को दोशी मानते हैं कि जोतिश खराब है जोतिश ही नहीं, जोतिश एक सीधे सद्धान्त पर काम करता है मैंने अपने दादाजी को देखा, अपने पिताजी को देखा और अब मैं आप जिन्दगी में क्या ठोकरें खाते हैं? आपके क्या अनुभव होते हैं? आप किस नजरिये से अपनी जिन्दगी को बिताते हैं? आपके आसपास में लोग कैसे हैं? ये आपके प्रेडिक्शन्स पर एक गहरी चाप छोड़ता है तब ही अच्छा एस्ट्रॉलजर वही है जो इन परिस्थित्यों को समझते हुए सही गाइडिन्स के साथ में प्राक्टिकल नॉलिज के साथ में आपको रहा दिखाए एक होता है कि सिर्फ और सिर्फ जोतिश क्या कहती है वो आपको कह दिया जाए पर जोतिश जब बनी थी जब इंसेप्शन हुआ था तब जमाना अलग था आज हम जिस जमाने में हैं वो अलग है और कल जब मेरे बच्चे होंगे वो इसी फिल्ड में आगे बढ़ेंगे आप सभी को मार्क दिखाने की कोशिश करेंगे तब समय अलग होगा पर बात यही होगी कि पर्सनल एक्सपीरियंस क्या है कि लोगों के साथ में आप उठते बैठते हैं उसका प्रभाव आपके प्रेडिक्शन पर ज़रूर पढ़ना चाहिए तब ही सामने वाले की समस्या को अपनी समस्या समझ करके समाधान बताया जा सकता है तब ही वो पर्सनल टेच का है या स्पिरिच्वल गाइडिन्स का है गुरू का है टीचर का है तब ही तो बनते हैं तब ही तो आप प्यार से मेरे पिताजी को मेरे दादाजी को गुरु देव बलाते हैं क्योंकि कहीं न कहीं पर उन्हों की ये जो च्छाब है आपकी जिंदगी पर ये आपको देखने को मिली और इसके कारण आपने अपनी जिंदगी में जो पाया है जो अच्छा पाया है जो बदलाव देखा है वो है मैं कहें नहीं सकता हूँ कि मैं कितना जादा गौरवानवित महसूस करता हूँ कि जब लोग कहते हैं कि आप श्रिमाली जी है अच्छा आपके पिता जी कमिल श्रिमाली जी है दादा जी रादकृष्ण श्रिमाली जी है ये श्रिमाली परिवार से आप हैं आप सोच नहीं सक प्यार बना रहे हमेशा की तरह प्रात्ना यही रहती है कि आपका और हमारा परिवार सदेव सुखी रहे, संपन रहे, सुरक्षित रहे घर में बड़े भुजर्गों का साथ और आशिरवाद हमेशा हमार साथ में बना रहे जैश्री रामेवम जैहन जैश्री रहे।